बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जी बच्चों, क्या हाल है जी? अच्छा भी बच्चों, अब हमने एक्सरसाइज करनी है 6.6 और इसमें एक नया कंसेप्ट है Geometric Progression का। अभी तक हमने जो किया था वो था अरिथमेटिक सीरीज़ का। उसमें ये होता था कि हर अगली रकम या अगली टर्म आपने फाइंड करनी है ना, तो उसमें एक कॉमन टर्म ऐड करते थे, जमा करवाते थे। यहाँ पे क्या होगा, ज़रब दिलानी है, बस ये फ़र्क है कि हर अगली रकम लेने के लिए पिछली रकम को किसी एक ख़ास नंबर से ज़रब दिलाते जाएं और उसी ख़ास नंबर को हम ये आर कहते हैं, कॉमन रेशो। तो वो कैसे फाइंड होता है, A N over A N minus one. हर अगली रकम को पिछली रकम से डिवाइड करा दें तो आपको ये आर मालूम हो जाता है। जैसे वहाँ पे था कि जी वो दोनों रकमों को माइनस करवाते थे, यहाँ पे डिवाइड कराना है, तकसीम कराना है। तो एक तो ये चीज़ है। दूसरा इसका एक फार्मूला है, कोई एंथ रकम अगर आपने फाइंड करनी है ना, एंथ टर्म फाइंड करनी है, दसवीं, बारहवीं, तो चौदहवीं, वट जो भी है, तो उसके लिए फार्मूला है A N equal to A one, यानी कि पहली रकम हम लगाएंगे और आर जो हमने कॉमन रेशियो फाइंड की हुई है वो इधर होगी और ऊपर एन माइनस वन, उससे एक कम, यानी अगर दसवीं रकम हमें चाहिए तो यहाँ पे क्या होगा, नाइन। तो बहरहाल ये सारी चीज़ें हमने सवालों के अंदर करनी है। तो ये देखें exercise 6.6 है, पहला क्वेश्चन है उसका, find fifth term of the GP. Geometric progression है ये वाली, three six twelve and so on. तो कहता है पांचवी रकम क्या होगी, तो पांचवी रकम के लिए वही कि हमें ए और आर का पता हो। तो ए वन हमारी ये पहली है, पहली रकम थ्री वो आ गई, आर सिक्स को थ्री पे डिवाइड कराएं तो फिर हमारे पास वो टू आ गया। तो दोनों अमाउंट्स आ गई हैं, तो अब हम फार्मूला जो है वो लिख सकते हैं। सो ये देखें, हम फार्मूला लिखेंगे पहले एक दफ़ा और n की जगह फाइव लगा देंगे क्योंकि पांचवी रकम चाहिए। तो इधर भी फाइव, ए वन की वैल्यू थ्री, are to है और n minus one यानी कि फाइव माइनस वन, तो देखें वो फोर हो जाएगा और टू की पावर फोर करेंगे तो सोलह और सिक्सटीन थ्री ज़ार फोर्टी एट, तो पांचवी रकम का पता चल गया। तो देखें इस तरह से आसानी से यह सवाल हो जाता है। Question number two, find the eleventh term. अब ग्यारहवीं रकम चाहिए और ये हमारे पास एक प्रोग्रेशन जो है ये बनी हुई है। आगे ज़ाहिर है कि सो ऑन सो ऑन भी होता है, आगे डॉटेड डॉटेड इस तरह से है। तो आसान सवाल, लेकिन थोड़ा सा लेंथी है क्योंकि इसमें अयोटा आ गया, कैलकुलेशनें थोड़ी बहुत करनी पड़ेंगी, रैशनलाइज करवाना पड़ेगा अयोटा को। तो प्रोसेस वही है सारा। पहली रकम हमारी वन प्लस अयोटा है, A one one plus iota. R find करने के लिए क्या करना है, अगली रकम को डिवाइड इससे, तो टू ओवर वन प्लस iota, तो वो हमारी आर बन जाएगी।
अब 11th जो रकम है, टर्म है, उसका फार्मूला हम लिखेंगे कि A eleven is equal to A one R raised to power eleven minus one. A one की वैल्यू हमने लगा ली, आर की जो वैल्यू आई है two over one plus iota वो लिखा, और ऊपर ज़ाहिर टेन पावर हो गई। और ये टेन पावर चूँकि ऊपर भी है टू और वन प्लस एयोटा, दोनों को अलहदा अलहदा कर दें, दस पावर इधर दस पावर इधर। अब देखें, अब इसको थोड़ा सा हल करना है। हल करने के लिए देखें नीचे ये पावर है टेन, तो टेन पावर को चूँकि वही बात एयोटा स्क्वायर और वो शक्ल बनानी होती है, तो आप ये करें कि स्क्वायर अंदर रख के ना पाँच पावर बाहर रख लें, ठीक है। ये देखें ज़रा अगले स्टेप में, अब यहाँ थोड़ा सा मैंने जगह नहीं थी छोड़ी तो इसलिए छोटा छोटा काम किया हुआ मैंने, ये ज़रा आपको देखना पड़ेगा। टू की पावर टेन करेंगे तो वो ज़ाहिर है एक हज़ार चौबीस हो जाएगा, और उसके साथ वन प्लस एयोटा भी है ना, तो नीचे देखें जो दस पावर है, दो पावर अंदर रख के पाँच बाहर रख दी है, ठीक हो गया। अब स्क्वायर जो है वो हम ले सकते हैं, A square B square two A B, बड़ा बेसिक सा फार्मूला। ऊपर वाली अमाउंट ऐसे ही, वन का स्क्वायर देखें वन नहीं होता है, अयोटा का स्क्वायर अयोटा स्क्वायर होगा, और टू टू ए बी जो होता है टू वन ज़ार टू एंड टू अयोटा, तो टू ए बी जो है वो टू अयोटा बन जाएगा, और ऊपर फाइव पावर। अब ऊपर वाली अमाउंट अगेन वैसे ही आती जाएगी। नीचे आप देखें, गौर करें, अहम बात यह है अयोटा स्क्वायर ने हो जाना है माइनस वन, तो इसने जब माइनस वन होना है तो इस प्लस वन से ये दोनों ख़त्म हो जाएंगे, plus one minus one zero ख़त्म, तो सिर्फ रह गया टू अयोटा और उसकी पावर फाइव। तो देखें ये लिख लिया। अब ज़ाहिर है टू की पावर फाइव जो है वो की जा सकती है थर्टी टू, लेकिन अभी अयोटा की पावर पाँच है, तो हम क्या करते हैं चार पावर अलहदा कर दी, एक अयोटा अलहदा कर दिया, और चार पावर को हम ऐसे लिख सकते हैं ना, स्क्वायर अंदर रख लें और दो पावर बाहर रख लें, टू टू ज़ार फोर ही होता है। तो अयोटा स्क्वायर की अब आप वैल्यू अगर यहाँ माइनस वन लगाएंगे तो माइनस वन का स्क्वायर लें तो प्लस वन ही होता है। सो प्लस वन, वन की वैल्यू कोई नहीं है, वो मल्टीप्लाई होना है, तो इसलिए ये पार्ट ख़त्म हो जाएगा, सिर्फ रह जाएगा थर्टी टू अयोटा। सो देखें, और दूसरी बात ये कि थर्टी टू ने इसको डिवाइड भी तो कराना है, तो डिवाइड करके ऊपर अब थर्टी टू रह जाएगा, अब नीचे सिर्फ अयोटा है। अभी भी जब भी हम सवाल अयोटा वाले करते हैं तो रैशनलाइजेशन मस्ट होती है, ओवर में अयोटा नहीं होना चाहिए। तो फिर एक और काम, एक अयोटा ऊपर लगा लें, एक अयोटा नीचे लगा लें, तो नीचे दो अयोटा मिलके अयोटा स्क्वायर हो जाएगा। अब हमें पता है अयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन, तो माइनस वन जब लगाएंगे तो वो इस सारी अमाउंट को माइनस करा देगा। तो देखें माइनस लिख दिया। अभी भी थोड़ा और होना है क्योंकि ये बस अजीब सा उसने ना लेंथ ही बड़ा बनाया हुआ है। अब इस अयोटा से इसे मल्टीप्लाई कराते हैं, iota one ज़ार iota, iota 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 square, और फिर अयोटा स्क्वायर की वैल्यू लगाएं माइनस वन, ठीक है, ये लिख लिया। अभी भी चूंकि बाहर माइनस है, बाहर वाले माइनस को अंदर ले जाएं तो उससे क्या होगा, दोनों की साइन चेंज हो जाएंगे, तो वन शुरू में लिख लें, अयोटा आगे लिख लें, तो अल्टीमेटली यहाँ पहुँचना है हमने।
सही है। तो ऐसे करके 32 इंटू वन माइनस एयोटा, ये इसका आंसर आना है। और ये जो प्रोसेस हमने किया है ना, यही प्रोसेस अगले दोनों तीनों सवालों में होना है। तो इसलिए अगर ये आपको समझ आ जाता है या आप इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं तो अगले सवाल मुश्किल नहीं लगेंगे। तो ये देखें क्वेश्चन नंबर थ्री जो है उसी से मिलता जुलता ही है। अब यहाँ पे आपने बारहवीं रकम ट्वेल्थ टर्म आपने फाइंड करनी है और अब है वन प्लस एयोटा, टू एयोटा और ये साथ अमाउंट है। उसी तरह से प्रोसेस शुरू, ए वन ये हमारी फर्स्ट टर्म हो गई, आर ये ओवर ये वो हमने लिख लिया, एंथ रकम का फार्मूला हम लिखेंगे और एन की जगह अब ट्वेल्व, ठीक है ना, क्योंकि हमें ट्वेल्व चाहिए। ए वन की वैल्यू लगा ली, आर की वैल्यू लगा ली और एन की जगह ट्वेल्व आ गया, ट्वेल्व माइनस वन। अब उसी तरह ये ग्यारह बनता है तो ऊपर भी अलहदा पावर दे दी इलेवन और नीचे भी इलेवन पावर दे दी, ठीक है। अब देखें इलेवन का हम वो स्क्वायर तो नहीं बना सकते ना, क्योंकि ये खुद इवन नहीं है, तो हम इससे इसको कटवा सकते हैं क्योंकि ये वन प्लस आयोटा है, ये भी वन प्लस आयोटा है, तो एक पावर कटेगी तो नीचे अब रह जाएगी टेन। अब टेन के साथ वही सब कुछ प्रोसेस, अभी मैंने जो ये यहाँ समझाया था साइड पे, एग्जैक्ट वही सारा प्रोसेस यहाँ भी इसके ओवर में होना है। तो चूंकि चीज़ रिपीट होनी है तो आपको प्रैक्टिस हो जाएगी। पहले तो यहाँ देखें एयोटा इलेवन पावर है, तो इलेवन पावर का टेन अलहदा और एक अलहदा, और टेन को भी टू अंदर रख के पाँच बाहर रख लें, टू फाइव ज़ा टेन। अब एयोटा स्क्वायर होगा ना माइनस वन, लेकिन माइनस की जो फाइव पावर है वो माइनस रहेगा, माइनस ख़त्म नहीं होगा। ऑड पावर हो तो माइनस रहता है, कैलकुलेटर पर करके देख सकते हैं। तो इसका माइनस ये देखें साथ लिख ले, साथ ये एयोटा है और नीचे ये सारी है। अब ये जो नीचे है ना वन प्लस एयोटा की पावर टेन, ये वही सारा प्रोसेस जो पिछले सवाल में किया है। सो देखें ऊपर वाली अमाउंट वैसे ही, नीचे देखें टू पावर अंदर फाइव बाहर, टू का ज़ाहिर है square, A square B square two A B, सही है, पीछे मैंने समझाया फाइव, और ये हमेशा ये दोनों ख़त्म हो जाते हैं क्योंकि इसने माइनस वन होना है और ये प्लस वन है, ख़त्म हो जाएंगे, तो सिर्फ रह गया टू एयोटा, टू एयोटा की पावर फाइव, थर्टी टू लैदा, फाइव पावर है, दो अंदर दो बाहर, टू टू ज़ार फोर एंड एक साथ एक पाँच हो जाती है। थर्टी टू से इसे डिवाइड करा लें, सिक्सटी फोर आएगा, आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन, ठीक है, तो माइनस वन का स्क्वायर है, माइनस यहीं पे ख़त्म हो जाएगा, बाहर नहीं निकलेगा, ठीक है, तो सिर्फ ये एयोटा रह जाएगा, लेकिन ऊपर भी एक है एयोटा, नीचे भी है, तो हमें रैशनलाइज नहीं करवाना पड़ेगा, दोनों एयोटास कट जाएंगे। सो माइनस सिक्सटी फोर आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर देखें, बिल्कुल पिछले सवालों की तरह ही है, ये आपके पास सीरीज पड़ी हुई है और ए वन हमारी ये हो गई और आर के लिए टू ओवर इसको लिख लेंगे, सही है ना। और हमें कितनी रकम चाहिए, ग्यारहवीं, इलेवेंथ, ठीक है। तो ये तो पिछले वो I think question number two की तरह का ही है। So A N is equal to ये लिखा, ये सारा उसी तरह से प्रोसेस, ऊपर भी दस पावर बन गई, नीचे भी दस पावर बन गई, दस पावर दो की लें तो एक हज़ार चौबीस, और नीचे वही टेन पावर को एग्जैक्ट वही प्रोसेस देखें करेंगे, ठीक है। देखें वही सब कुछ हुआ, वही सब कुछ, वही सारी चीज़। सो देखें वही सब कुछ है, यहाँ आएगा ना एयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन, तो उसका स्क्वायर उसको ख़त्म करा देगा। अब सिर्फ है नीचे एयोटा, है ना, खाली एयोटा। तो खाली एयोटा को रैशनलाइज करवाते हैं ना, तो एक एयोटा ऊपर लिख लेंगे, एक एयोटा एक और नीचे लगाएंगे, तो एयोटा स्क्वायर हो जाएगा। और एयोटा स्क्वायर की अब ये जो माइनस वन आनी है उसने ऊपर माइनस लिख लेना है, नीचे से तो ज़ाहिर फिर ख़त्म हो जाएगा ना, माइनस सबके साथ लिख लिया। So minus thirty two into ये सारा, फिर आयोटा के साथ इसको मल्टीप्लाई भी, ठीक है, जैसे क्वेश्चन नंबर टू में किया, एयोटा वन ज़ार एयोटा और एयोटा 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 स्क्वायर होगा, एयोटा स्क्वायर की वैल्यू लगाएंगे, फिर ये जो बाहर वाला माइनस है अंदर ले जाएंगे, ये एग्जैक्ट क्वेश्चन नंबर टू की तरह है, ठीक है। तो माइनस जाने से इनकी साइन चेंज हो जाएंगे, तो thirty two into one minus iota, answer भी एग्जैक्ट वही आ रहा है, तो एक ही सवाल रिपीट हो गया बेसिकली। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। इफ़ एन ऑटोमोबाइल डेप्रिशिएट, कोई हमारे पास गाड़ी है, मोटरसाइकिल है, कोई गाड़ी है, वो डेप्रिशिएट करती है, हर साल उसकी कीमत वैल्यू वर्थ जो है वो कम होती चली जाती है। इन वैल्यू, कितनी वैल्यू कम होती है, फाइव परसेंट एवरी ईयर, पाँच परसेंट के हिसाब से हर साल कम होनी है। At the end of the four years, चार सालों के बाद, what is the value of the auto purchased for twelve thousand, बारह हज़ार की अगर चीज़ खरीदी है तो चार साल के बाद उसकी वर्थ कितनी रह जाती है। ये एक सिंपल सा सवाल है। पहले तो ये देखें डेप्रिसिएशन पाँच परसेंट है ना, तो परसेंट है, परसेंट हंड्रेड से डिवाइड, तो सौ से डिवाइड करें पॉइंट ज़ीरो फाइव आ जाएगा। अब स्टार्टिंग वैल्यू कितनी है, बारह हज़ार। अब पहले साल जो है, पहले साल के बाद एंड पे कितनी वर्थ रह जाएगी, बारह हज़ार में से वो डेप्रिसिएशन माइनस होती है, तो बारह हज़ार माइनस पॉइंट ज़ीरो फाइव इंटू बारह हज़ार, क्योंकि देखें बारह हज़ार को पॉइंट ज़ीरो फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे ना तो वो ये वो रकम आनी है जो कम हुई है, तो वो असल अमाउंट में से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो पता चलेगा ना वर्थ कितनी है। तो इसलिए ये जितनी आएगी, ये देखें छः सौ आती है, तो इस सिक्स हंड्रेड को बारह हज़ार से निकाल दें तो ग्यारह हज़ार चार सौ वर्थ रह जाएगी पहले साल के बाद, एक साल गुजरने के बाद। अब अगला साल है, अगला साल जब एंड होता है तो अब पीछे वर्थ तो ग्यारह हज़ार चार सौ है ना, तो अब ग्यारह हज़ार चार सौ में से पॉइंट ज़ीरो फाइव इंटू ग्यारह चार सौ, क्योंकि अब उसकी पॉइंट ज़ीरो फाइव डेप्रिसिएशन होनी है ना, क्योंकि ओरिजिनल की नहीं होनी, ओरिजिनल का तो ख़त्म हो गया। अब हमारे पास वर्थ है ग्यारह चार सौ, उसको पॉइंट ज़ीरो फाइव से करेंगे पाँच सौ सत्तर आएगा, फिर वो माइनस होगा तो दस हज़ार आठ सौ तीस। इसी तरह तीसरे साल का भी, अब दस हज़ार आठ सौ तीस में से फिर पॉइंट ज़ीरो फाइव मल्टीप्लाई करें फाइव फोर्टी वन आएगा, फिर माइनस होगा, और इसी तरह से करके चौथे साल का करेंगे तो उसके एंड पे नौ हज़ार सात सौ चौहत्तर, सेवेंटी फोर पॉइंट में कुछ आएगा, लेकिन ये राउंड ऑफ करके यही सही है। Question number six, which term of the sequence, ये सीक्वेंस है, इज़ दिस वन, ठीक है, ये एक सीक्वेंस चल रहा है, एक सीरीज चल रही है, तो ये वाली अमाउंट जो है ये कौन सी वाली बनेगी वो हमें इसको चेक करके देना है।
अब ये जो है, ये चूँकि एंड वाली अमाउंट है ना, तो इसको एंथ अमाउंट कह सकते हैं, एंथ रकम कह सकते हैं। बाकी ए वन हमारे पास ये है, आर लेना है तो इसको इससे डिवाइड करा देते हैं, तो हम उसका फार्मूला लिख लेंगे ए एन का, A N is equal to A one R S to power N minus one. अब ए एन हमारी ये वाली है ना जो एंड पे रकम है, ठीक है, एंथ अमाउंट, तो वो हम लिख लेंगे उसकी जगह ए वन, ये जो हमारी x square minus y square आई है वो लिखेंगे, आर ये एक्स प्लस वाई ओवर में दिस वन, तो ये देखें वो लिखा ऊपर एन माइनस वन। अब इसी तरह थोड़ा सा हल करने की तरफ जाते हैं। एक तो ये है कि ये देखें ये जो आर है हमारा ऊपर है एक्स एक्स प्लस वाई, नीचे क्या है x square minus y square. तो ये आपको फार्मूला याद है कि एक दफ़ा इसको नेगेटिव में और एक दफ़ा पॉजिटिव में लिख सकते हैं, x minus y and x plus y, तो एक्स प्लस वाई कट जाएगा, नीचे एक्स माइनस वाई रह जाएगा, तो ये शक्ल बन जाएगी, ठीक है। बाकी सारी हमने वैसे की वैसी चीज़ें लिखी हैं। अब ये देखें आप इसको भी इसको भी एक्सपेंड कर दें, x square minus y square है, एक दफ़ा नेगेटिव में एक दफ़ा पॉजिटिव में, और साथ ये जो अब चूंकि वन है तो वन का तो कुछ नहीं है ना, तो एन माइनस वन नीचे दे दें इसको power, n x minus y की पावर एन माइनस वन, ठीक है। साथ इसको इसको क्यों एक्सपेंड किया, इसलिए कि देखें इधर भी एक्स प्लस वाई है तो इधर भी एक्स प्लस वाई है, ये दोनों कट जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ भी रह जाएगा वन ओवर एक्स माइनस जो भी है ये चीज़, ठीक है। और यहाँ पे भी देखें ये तो कट गया ना, और ये अब देखिए गौर करिएगा कि ये जो चीज़ है और ये जो चीज़ है दोनों सेम है ना, x minus y x minus y, तो इसकी जो एक पावर है इसको भी कहेंगे भाई तुम भी नीचे चली जाओ, ठीक है। तो वन पावर ने नीचे जाना है तो माइनस वन होना है, तो पीछे भी ना माइनस वन है, तो दो माइनसेस वन इकट्ठे होके माइनस टू हो जाएगा। अब देखें शक्ल दोनों की एग्जैक्टली सेम हो गई है, ऊपर ऊपर वन है, नीचे एक्स माइनस वाई है, एक्स माइनस वाई है, तो जब एग्जैक्टली सेम है तो फिर इनकी पावर्स भी सेम होंगी, तो nine equal to n minus two, तो देखें ये लिख लिया, और यहाँ से बड़े आराम से एन निकल आएगा, माइनस टू उधर जाके प्लस टू, नौ और दो ग्यारह हो जाएगा, तो एन की वैल्यू इलेवन। चलें जी, क्वेश्चन नंबर सेवन है, if A B C D चार रकमें हैं, are in G P geometrical progression के अंदर हैं, तो प्रूव करें कि ये जो A minus B, B minus C, C minus D है, ये भी जी पी बनाती हैं। अब देखें चूंकि पहली ये जो सीरीज़ है ये जी पी है, पहले से हमें पता है, तो हम इसका आर निकाल सकते हैं। तो हम क्या करेंगे कि ये जो अमाउंट है हम लिखेंगे कि ये जीपी है, सो बी ओवर ए ये बनेगा ना आर, बी ओवर ए। फिर अगर आपको एक और आर चाहिए तो सी ओवर बी बन सकता है, वो एक और लिख लेंगे। एक और आर बन सकता है क्योंकि आगे आगे भी है रकम, डी ओवर सी, तो तीन आर उसके आप लिख लें, ठीक है। लेकिन अब यहाँ से क्या करें कि B over A is equal to R है ना, तो ए को उधर ले जाएं, B is equal to A R, इसका बी उधर ले जाएं, C is equal to B R, इसका सी उधर ले जाएं, D is equal to C R. ये एक रिलेशन बन जाएगा कि बी इसके इक्वल है, सी इसके इक्वल है, डी इसके इक्वल है।
ठीक है, इसको यहाँ पर रखें। और एक और काम आप कर सकते हैं, बी की वैल्यू ए आर आई है ना, तो इस बी की जगह पे ए आर लिख दें, तो ये क्या हो जाएगा, ए आर स्क्वेयर हो जाएगा। यहाँ पे सी की वैल्यू ले लें, सी क्या है, सी हमने ये फाइंड किया ना ए आर स्क्वेयर, तो ए आर स्क्वेयर लगाएं सी की जगह पे, तो फिर ये आर मिलके ये तीन पावर हो जाएगी। तो अब ये असल वैल्यूज़ अब हमारे पास आ गई हैं, बी बराबर है ए आर, सी बराबर है ए आर स्क्वेयर और डी किसके इक्वल है, ए आर क्यूब के। अब ये वैल्यूज़ हमने साइड पर रख लेनी है। अब जिसको हमें प्रूव करना है उसको हम लाएंगे भाई साइड सामने कि क्या वो रकमें हैं, A minus B, B minus C, C minus D. तो ये भी चूंकि जी पी प्रूव करना है तो इनका भी आर बनाएं, बी माइनस सी ओवर में ये, सी माइनस डी ओवर में ये वाली। तो ये देखें दोनों ओवर में लिख के, और हम कहेंगे अगर वो आर दोनों सेम हैं तो दोनों को बराबर होना चाहिए। तो अब ये बराबर होना ही प्रूव कर देंगे ताकि वो पता चले कि भाई ये भी आर ही है उनका, तो फिर जीपी हो जाएगा, प्रूव हो जाएगा। तो दोनों साइड हमने इक्वल लानी है। अब देखें सारी वैल्यूज़ जो थी ना हमारे पास, ये बी की वैल्यू, सी की वैल्यू, डी की वैल्यू, वो हम यहाँ इस इनके अंदर पुट कराएंगे। मतलब यहाँ बी है तो बी की जगह ए आर, सी है तो सी की जगह ए आर स्क्वेयर, ए ए तो बेचारा ए ही है, फिर बी की value A R and so on. इधर भी वही सारी वैल्यूज़ देखें हमने लगा ली। अब अगर आप गौर करें इन चीज़ों पे तो ए आर कॉमन निकल रहा है इधर से, ए आर निकालें कॉमन तो पीछे क्या रह गया one minus R, single R, क्योंकि ए आर निकला है ना बाहर, और नीचे से खाली ए कॉमन आ रहा है तो वो भी वन माइनस आर, इधर से ए आर स्क्वेयर कॉमन आ रहा है फिर one minus R and so on. अब वन माइनस आर सारे कट जाएंगे तो A R over A, A R square over A R, ये वैल्यूज़ हमारे पास आ जाएंगी, वो हम लिखेंगे। और यहाँ से ए ए फिर कट रहा है, ए से ए कट गया, यहाँ से भी ए, और एक आर भी कट गया, तो इधर भी एक सिंगल आर बचा है, इधर भी एक सिंगल आर बचा है, तो दोनों साइडें बराबर हो गई ना। तो हम कहेंगे हैंस प्रूव्ड कि ये जो हमें कहा गया था कि वो जीपी है तो वो डेफिनेटली है। अब बिल्कुल उसी तरह से अगला पार्ट भी हमने कर लेना है। अब इस चीज़ को हमें प्रूव करना है कि ये जीपी में है, तो इनका भी आर बनाने की ट्राई करेंगे, ये ओवर ये और ये ओवर ये, देखें, और दोनों को हम कहेंगे भाई इक्वल होना चाहिए, तो हम इसको प्रूव करेंगे कि इक्वल आता है। फिर वही वैल्यूज़ लगानी है बड़े ध्यान से, बी सी की वैल्यू, सी डी बी सब की वैल्यूज़ लगाएंगे, ये आपके सामने आ जाएगा। इसके ऊपर चूँकि स्क्वायर है तो दोनों का स्क्वायर हो जाना है, इस पर भी स्क्वायर है तो ए का स्क्वायर और आर की पावर फोर हो जाएगा। अब अब ये ज़ाहिर छोटा सा बच्चों वाला काम है, तो ये स्क्वायर्स का ध्यान रख के इनको एक्सपैंड कर लें। टू टू फोर होता है, थ्री टू ज़ार सिक्स होता है, ठीक है ना, इस तरह से ऐसे करके उसको रख लें। और यहाँ से भी आप गौर करें कि क्या कॉमन आ सकता है। कॉमन हमेशा ये पहली टर्म ही आ जाती है, ए स्क्वायर आर स्क्वायर है ना, तो इसमें से ए स्क्वायर आर स्क्वायर ही कॉमन लें, तो यहाँ वन रह गया और ए स्क्वायर आर स्क्वायर निकला तो एक आर स्क्वायर रह गया। नीचे से भी देखें ए स्क्वायर निकल रहा है, इसी तरह इधर से भी कॉमन, तो फिर ये बीच में वन माइनस आर स्क्वायर जो है ये कट जाने हैं और ये अमाउंट्स हम अगले स्टेप में लिख लेंगे। वो भी कटती वो भी हैं, लेकिन उसी एक ही जगह सारा गंद नहीं डालना, अगले स्टेप में ले जाया करें।
तो ये भी इधर ले आए तो ए स्क्वायर ए स्क्वायर आप कटवा लिया, इधर से ये कटवा लिया, आर स्क्वायर एक कट के यहाँ दो रह जाएगा, तो दोनों तरफ आर स्क्वायर आर स्क्वायर आ जाएगा। तो ये भी प्रूव्ड हो गया कि दोनों साइडें इक्वल हैं। तीसरा पार्ट भी उसी तरह से है, अब थोड़ी सी और बड़ी उसने अमाउंट दे दिया, ए स्क्वायर बी स्क्वायर, अब ये प्लस वाली हैं रकमें, तो बिल्कुल वैसे ही होनी है, ये ओवर ये, ये ओवर ये, ये आ गई, इनमें आप वैल्यूज़ लगाएं, उनके स्क्वायर्स वगैरह खोल लें, उनको एक्सपेंड करें, प्रैक्टिस करें, ये आप बिल्कुल सेम चीज़ है। उसी तरह से पहली पहली रकम जो आती है वो कॉमन ले लें, उनमें से अंदर वन प्लस आर स्क्वायर्स बन रहे हैं वो सारे आपस में कटेंगे, फिर अमाउंट्स जो हैं आती हैं उनको लिख लें, बाकी चीज़ें अगले स्टेप में कटवा लें, फिर वही आर स्क्वायर आर स्क्वायर बराबर आ जाएगा। चलें जी क्वेश्चन नंबर एट पे चलते हैं। Show that the reciprocals of the terms of geometric sequence, कहते हैं ये जो सीक्वेंस है ना इनके रेसिप्रोकल यानी उल्ट लिए जाएँ तो वो भी एक Geometric Series ही बनाते हैं, ठीक है। तो ये पहले से सीरीज है लेकिन इसके जो उल्ट रेसिप्रोकल्स हैं वो भी हमने प्रूव करने हैं। बड़ा छोटा सा सवाल है, रेसिप्रोकल यही ना उनको ओवर में ले जाएं तो one over a one, one over a one r square and so on. तो ये ओवर में लिख लिए तो अब इसको प्रूव करना है। तो प्रूव करने के लिए वही आर का सहारा ही लेना है कि आर देखें ये ओवर ये एक आर बनेगी और दूसरी इस सारी अमाउंट को इससे डिवाइड करें तो वो भी आर, और देखेंगे कि दोनों सेम आते हैं कि नहीं। तो पहली हम कॉमन रेशियो निकालेंगे one over a one r square over में वन ओवर ए वन, ये देखें मैंने लिखा। अब जब इस तरह से लिखते हैं ना तो ऊपर वाला ओवर वैसे ही लिखा जाता है, नीचे वाला ओवर उल्ट जाता है, ए वन ऊपर चला जाता है, वन नीचे आ जाता है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। अब यहाँ से देखें ए वन ए वन कटेगा, बाकी रह गया वन ओवर आर स्क्वायर. तो पहली हमारी कॉमन टर्म आ रही है वन ओवर आर स्क्वायर. अब दूसरा हमने करना है ये ओवर में ये, तो ये देखें ज़रा, ये देखें कॉमन टर्म वो और ओवर में ये, फिर वही ऊपर वाली ओवर को एज इट इज़ लिख लिया, नीचे वाली को उल्टा दिया, ए वन आर स्क्वायर ऊपर और वन उसका नीचे, और यहाँ से भी ए वन ए वन कटवा लिया, आर का स्क्वायर है तो दो पावर नीचे से कट जाएगी, तो फिर देखें ओवर में वन ओवर आर स्क्वायर ही बच रहा है, तो फिर दोनों तरफ वन ओवर आर स्क्वायर ही हुआ। Since both common terms are equal so reciprocals are also in the geometrical sequence, ठीक है, ऐसे करके लिख देंगे। चलें जी question number nine, find the nth term of geometric sequence if, अब nth रकम चाहिए, ठीक है, और साथ ही ये कुछ उसने रिलेशन दिया हुआ है कि ए फाइव ओवर ए थ्री जो है वो इसके इक्वल है और ए टू जो है वो फोर, वो भी वही फोर ओवर नाइन ही है। अब देखें ये जो ए फाइव है उसको हम ऐसे लिख सकते हैं ना ए वन आर की पावर फोर, क्योंकि आपको वो फार्मूला बताया ना कि a n is equal to a one r raise to power n minus one, तो अगर पांचवी रकम है तो उधर फिर फोर आता है, तो देखें ऊपर फोर पावर लिखी है, और अगर थर्ड रकम है तो फिर ऊपर स्क्वायर आना है ए वन आर स्क्वायर, तो ऐसे करके हम लिख लेंगे। इससे फ़ायदा क्या होगा, ए वन ए वन कट जाएगा और आर स्क्वायर जो है इसको काटेगा तो दो पावर रह जाएगी, so r square is equal to four over nine. और चूंकि स्क्वायर है, स्क्वायर को ख़त्म करने के लिए अंडर रूट लेते हैं, तो फोर का हो जाएगा टू, नाइन का हो जाएगा थ्री और साथ प्लस माइनस, ठीक है ना। तो आर हमें पता चल गई, लेकिन आर की अब दो वैल्यूज आई हैं, एक प्लस में एक माइनस में, लेकिन चले खैर कोई बात नहीं। अब ये जो ए टू वाला रिलेशन है ना इसको हम यूज़ करेंगे।
ए टू बराबर है फोर ओवर नाइन, तो ए टू कैसे लिखी जाती है, ए वन हाली आर लिखेंगे उसके साथ, क्योंकि यहाँ वन पावर आनी है ना, सेकेंड है तो वन आएगी, तो ए वन आर, तो आर जो है उसको अब ले जाइए उधर, क्योंकि हमने ए वन को फाइंड करना है, तो आर इधर मल्टीप्लाई में है, इधर डिवीजन में नाइन के पास चला जाएगा। अब आर की दो वैल्यूज़ हैं, एक दफ़ा प्लस वाली एक दफ़ा माइनस वाली। पहले ये प्लस वाली यूज़ कर लेते हैं टू ओवर थ्री, तो आर की जगह टू ओवर थ्री यूज़ करें। और आपको मैंने बताया था कि ओवर के नीचे ओवर आए तो उल्टती है रकम, थ्री ऊपर टू नीचे, सो थ्री थ्री ज़ार नाइन, टू टू ज़ार फोर, तो ये भी टू ओवर थ्री ही बनेगी ए वन। इसी तरह जब आर ने माइनस में टू ओवर थ्री होना है तो ए ने भी माइनस में ही आ जाना है जब आप ये प्रोसेस करेंगे। तो अब आपके पास दो कंडीशंस आ गई कि एक दफ़ा ए वन माइनस में है तो आर भी माइनस में है, एक दफ़ा ए वन पॉजिटिव है तो आर भी पॉजिटिव है। तो अब देखें फिर दो ज़ाहिर है हमें फिर आंसर्स बनाने पड़ेंगे, ठीक है ना। तो जब दोनों पॉजिटिव हैं तो फिर nth रकम का फार्मूला हम लिखेंगे, ये है ना nth रकम का फार्मूला, ए वन की जगह उसकी वैल्यू, are की जगह उसकी वैल्यू। अब देखें चूंकि ये दोनों सेम है तो इसकी भी तो एक पावर है ना, तो ये वन पावर इधर प्लस की वन पावर है तो वो इस माइनस वन को ख़त्म कर देगी, तो खाली एन रह जाएगा, two over three raise to power n. तो एक ये आंसर बन गया। और जब दोनों नेगेटिव हैं ए बी और आर बी, तो हम उनकी वैल्यूज़ लगाएंगे, ठीक है, लेकिन अगेन वही काम होगा कि इसकी एक पावर तो है ना, तो वो वन इसको ख़त्म करेगी तो खाली एन रह जाएगी पावर। ऐसे ही रहने दें, या ये होता है कि माइनस को अलहदा लिखा दें कि माइनस वन की पावर एन अलहदा दिखाएं और टू ओवर थ्री को एन अलहदा दिखा दें, तो ऐसे भी सही है, वरना यहाँ तक भी ओके है, सही है जी। तो ये दो आंसर्स हम उसको दे सकते हैं, एक दफ़ा पॉजिटिव में आ रहा है, एक दफ़ा नेगेटिव में आ रहा है। लो जी tenth question, find three consecutive numbers in GP whose sum is 26 and the product is 216। Geometric progression में तीन नंबर्स लेने हैं। अगर आपको याद हो ना, इस तरह के सवाल अरिथमेटिक में थे, तो वहाँ पे हम सपोज करते थे पहला ए माइनस डी, अगला ए, उससे अगला ए प्लस डी, क्योंकि डी इसमें इन्वॉल्व होता था, उनकी जो कॉमन टर्म है। तो यहाँ हमने आर को इन्वॉल्व करवाना है, तो पहला हम अज्यूम करेंगे ए ओवर में आर, दूसरा खाली ए और अगले में ए आर, क्योंकि यहाँ मल्टीप्लाई डिवाइड के हिसाब से चीज़ आती है, तो एक दफ़ा ओवर में एक दफ़ा मल्टीप्लाई में, क्योंकि इस तरह करने से हमें सवाल करना बहुत आसान हो जाता है। अब देखिए इन तीनों का सम उसने कहा है 26, तो तीनों को प्लस में लिख के 26 के इक्वल लिख लिया, ठीक है। फिर उसने प्रोडक्ट कहा है तो तीनों को ज़रब की फॉर्म में डॉट मैंने लगाए हैं, वो 216 है। लेकिन यहाँ पे ज़रब की फॉर्म में देखें तो ये आर और आर ने कट जाना है, तो तीन ए रह जाएंगे, तो ए का क्यूब बन जाएगा थ्री पावर, वो 216, और इसका वन ओवर थ्री कैलकुलेटर में आप चेक करें तो सिक्स आता है, या ऐसे कह लें कि छः की पावर तीन जो है वो 216 होती है।
अब ए हमारे पास आ गया छः। अब इसको यूज़ कर लें आप, वो जो सम वाला पार्ट है ना उसके अंदर, सम वाली इक्वेशन के अंदर हम उसे यूज़ कराएंगे। हर ए की जगह पे छः छः लिख दिया तो ये इक्वेशन हमारे पास। लेकिन यहाँ ये देखें आर ओवर में आ रहा है, तो आप सारी टर्म को आर से मल्टीप्लाई, तो ये आर यहाँ से कट जाएगा, सिक्स रह गया, इसके पास आर आ गया, इधर भी आर आ गया, पहले ही आर है उसका स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ एक और आर आ जाएगा। अब इसको थोड़ा हल कर लें, सीधा कर लें, सिक्स आर स्क्वायर पहले लिख लें, साथ ये वाला, इधर इसने उठ के आना है माइनस हो जाना है, और प्लस सिक्स ये वाला। तो छब्बीस में से छः निकालेंगे तो ट्वेंटी आर, तो ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमारे पास बनेगी, six r square minus twenty r plus six. और देखें सब में ये टू टू कॉमन लिया जा सकता है, दो की टेबल में ये सारे डिवाइड होते हैं, तो दो के टेबल से डिवाइड कर दें, two three ज़ार सिक्स, टू टेन ज़ार, टू थ्री ज़ार, ऐसे करके लिख दें। और अब इसके फैक्टराइजेशन कर लें, फार्मूला बना लें, कुछ भी। तो फैक्टर्स बनाए हैं क्योंकि थ्री थ्री ज़ार नाइन होता है, तो टेन का एक नाइन और एक वन, नाइन और वन टेन हो जाएगा, नाइन वन ज़ार नाइन हो जाएगा, तो ये सही है। फिर आप कॉमन लें, थ्री are in दोनों में से कॉमन आता है, तो आर माइनस थ्री रह गया। यहाँ हमेशा मैं यही कहता हूँ, अगर यहाँ माइनस हो तो माइनस ज़रूर कॉमन लेते हैं, और जाहिर है माइनस कॉमन लेने से अंदर प्लस या माइनस का हो जाता है, और ये दोनों सेम होते हैं, ठीक है। तो आर माइनस थ्री आ गया एक दफ़ा, और एक दफ़ा three r minus one r आ गया। अब यहाँ से आर की दो वैल्यूज़ हैं, एक दफ़ा जाहिर है उसने उधर जाना है तो पॉजिटिव, एक दफ़ा इसने उधर जाना है तो वन पॉजिटिव होगा और ओवर में थ्री, तो थ्री और वन ओवर थ्री, ये दो आर की वैल्यूज़ हमें मिल गई। अब अगेन हमारे पास दो सिचुएशनें बन जाएंगी, ए तो छः है लेकिन अब आर दो है, तो एक दफ़ा आर थ्री और एक दफ़ा आर वन ओवर थ्री, वो लहदा लहदा दो सवाल हम बना लेंगे। तो फर्स्ट हमारा नंबर क्या था, ए ओवर आर, तो ए हमारी छः है, आर थ्री है, तो थ्री को सिक्स पे डिवाइड करेंगे टू, पहला नंबर टू बनेगा। सेकंड नंबर ए ही था, तो वो ए की जो वैल्यू सिक्स है वही नंबर रहना है, तो पहला नंबर दो आ गया, दूसरा छः आ गया, थर्ड नंबर था ए आर, तो दोनों को ज़रब दें अठारह, तो ये तीनों नंबर आ जाते हैं टू सिक्स एटीन। लेकिन जाहिर है कि दूसरे तरीके को भी चेक कर लेना है कि जब ए आर जो है वो वन ओवर थ्री है, तो उसमें भी पहला स्टेप तो हमारा वही है ए ओवर आर, पहला नंबर तो वही है, लेकिन six over one over three है ना, क्योंकि आर वन ओवर थ्री है तो इसने ऊपर चला जाना थ्री ने, थ्री सिक्स आर एटीन। अब पहला नंबर अठारह आ गया, दूसरा नंबर तो वही रहेगा क्योंकि वो ए ही है, ए सिक्स है, और थर्ड जो है वो ए आर है, तो सिक्स इंटू आर की जगह one over three, three two ज़ार, तो ये नंबर वही रहा है, तो सिर्फ तरतीब चेंज हो गई है। अट्ठारह छः दो, पहले क्या आया था दो छः अठारह, तो बारह दोनों एक ही नंबर है, तो आंसर ये सही आ जाता है। तो question number eleven, if sum of four consecutive numbers in GP is eighty. अब क्या है हमारे पास चार नंबर है, कंसेक्टिव हैं, साथ साथ हैं, लेकिन नंबर चार हैं और उन उन चारों को जमा करते हैं तो अस्सी आंसर आता है।
और फिर कहता है कि A M of the second and the fourth of them, तो उनमें जो दूसरी और जो चौथी रकम होगी ना उनका अरिथमेटिक मीन लिया जाए वो थर्टी आता है। तो फिर कहता है वो जो टर्म्स हैं वो चारों जो रकमें हैं वो फाइंड करके दें। अब चूंकि फिर वही बात कि चूंकि ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन है तो हमने किस तरतीब से लेना है जी, A, A R, A R square, A R cube. देखें हर एक में आर आर का इजाफा हो रहा है, आर से मल्टीप्लाई हो रही हैं। अब चूंकि सम बनाना है तो जाहिर है सबको हमने जमा करना है, जमा करके अस्सी के बराबर रख लेना है। अब ये इक्वेशन नंबर वन है क्योंकि अभी इसका कुछ कर नहीं सकते। अब हमने क्या करना है, उसने कहा था अरिथमेटिक मीन लें सेकंड वाली अमाउंट का और चौथी वाली रकम का, तो दूसरी और चौथी दोनों को प्लस किया, टू पे डिवाइड। अरिथमेटिक मीन का यही फार्मूला होता है, कोई भी दो रकमें प्लस करते हैं दो पे तकसीम करते हैं, तो वो आंसर कितना है थर्टी के बराबर। अब इसका टू ले जाएं उधर तो टू थर्टी ज़ार सिक्सटी हो जाएगा, A R plus A R cube जो है वो सिक्सटी। अब क्या है कि ये जो सम वाली इक्वेशन है ना, यहाँ देखें ये ए आर और ये ए आर क्यूब, इन दोनों की जगह पे क्या लिखा जा सकता है, ये जो सिक्सटी है, तो बाकी रह जाएगा A plus A R square plus sixty equal to eighty. तो ये देखें हमने इस तरह से करके ये इक्वेशन बना ली, ठीक है ना, इस वाली को पहली इक्वेशन में यूज कर लिया। तो A plus A R square plus sixty, क्योंकि ये दोनों सिक्सटी के बराबर है, इक्वल टू एटी, साठ ने उधर जाके माइनस होना है तो ट्वेंटी हो जाएगा। तो अब ये एक और इक्वेशन बन गई, तीन इक्वेशनें बन गई हैं। अब ये जो हमारे पास सेकंड इक्वेशन है, इसको अगर आप गौर से देखें तो यहाँ से अगर आप एक आर कॉमन निकाल दें तो पीछे क्या रह जाना है, A plus A R square. तो देखें हमने ये लिखा, आर कॉमन लिया, A plus A R square, और ज़ाहिर है वो साठ के बराबर है। लेकिन अब ये जो A plus A R square है, ये हमने ये फाइंड किया हुआ है ट्वेंटी, ठीक है ना, ये चीज़ वही है ना ये वाली। तो अब इसकी जगह आप ट्वेंटी यूज़ कर दें, ठीक है, आर इंटू बीस इज इक्वल टू सिक्सटी। अब यहाँ से देखें हमें वैल्यू मिलेगी, थोड़ा सा सवाल को घुमाना पड़ेगा तो फिर जाके आंसर बनता है। तो यहाँ ट्वेंटी, ट्वेंटी ने जाके डिवाइड करना है, आर मिल गया। जब आर मिल गया फिर आगे से आसान हो जाता है। कोई एक इक्वेशन ले लें, तो हमने ये थर्ड इक्वेशन लिया A plus A R square, तो आर की जगह थ्री लिख लिया, थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, नाइन ए, नाइन और एक ये टेन ए, और टेन ने जाके डिवाइड करना है तो टू, तो ए की वैल्यू मिल गई। अब ए भी मिल गया, आर भी मिल गया, तो फर्स्ट नंबर हमारा ए ही था तो वो टू है, सेकंड नंबर हमारा ए आर था जो शुरू में लेट किया है, तो वो दोनों को ज़रब दिला के third number A R square है वो आपके सामने, फोर्थ नंबर, तो ये टू सिक्स एटीन और फिफ्टी फोर, ये हमारे पास चारों नंबर्स आ जाएंगे। अब देखें जी क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बड़ा छोटा सा सवाल है, मुश्किल नहीं है। One over A, one over B and one over C, ये जीपी में है, ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन में है। तो कहता है शो that कि इनकी वो जो कॉमन रेशियो वाली रकम है यानी कि आर जो है वो इसके बराबर होती है, A over C under root plus minus. तो ये बड़ा इजी सवाल है। अब ये चूंकि हमें पता है ना कि ये ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन में है तो हम इनका आर निकाल लेंगे। तो one over B over one over A वो लिखा। अब मैं आपको बताया था नीचे वाला ओवर ऊपर चला जाता है तो ए ने ऊपर आ जाना है, तो ए ओवर बी बन जाएगा।
दूसरा आर जो है वही one over C over one over B, तो नीचे वाला बी अब ऊपर चला जाना है बी ओवर सी, तो ये वाला आर आ गया। अब कहते हैं दोनों आर्स को मल्टीप्लाई करा लें, उधर से आर और आर ये मल्टीप्लाई, उधर से उनकी जो अमाउंट्स हैं वो मल्टीप्लाई, ठीक है, आर और आर आर स्क्वायर हो जाएगा, A over B into B over C, B B cut जाना है इनका, तो रह गया A over C, R square is equal to A over C, और चूंकि आर के ऊपर स्क्वायर है आप अंडर रूट लें दोनों तरफ, आर आ जाएगा plus minus under root A over C. तो यही चीज़ प्रूव करनी थी, देखें बड़े आराम से आ गया। Question number thirteen, if the numbers one, four and three are subtracted from the consecutive terms of an AP, कहता है हमारे पास पहले से ना एपी है, अब जी जीपी की बात नहीं कर रहे, एपी, एपी वही है A, A plus D, A plus two D और वो वाला डी जिसमें इन्वॉल्व होता है वो एपी। तो कहता है अगर एपी है हमारे पास तो उन तीन तीन नंबर्स हैं एपी के, उनमें कहता है ये जो नंबर्स हैं अगर आप मनफी करवा देते हैं उनमें से माइनस कराते हैं तो फिर वो जीपी बन जाती है। तो वो कहता है वो जो है उसको आप फाइंड करें कि कौन कौन से नंबर्स हैं, ठीक है। Find the numbers if their sum is twenty one, ये भी एक इन्फॉर्मेशन उसने दे दी कि उनको जमा करेंगे तो 21 आएगा। तो चूंकि एपी है तो एपी के लिए तो स्टैंडर्ड हमारा लेट करने का रूल है कि पहली होनी चाहिए ए माइनस डी, दूसरी ए, तीसरी ए प्लस डी, क्योंकि आसान हो जाता है काम करना। अब इन तीनों का सम उसने कहा हुआ है जमा करवाएं, कितना 21, जमा करवाने से डी और माइनस डी ख़त्म हो जाएगा, ए ए जो है वो तीन दफ़ा हो गया और थ्री जाके डिवाइड करेगा तो ए की वैल्यू सेवन आ गई। अब हमने जीपी बनाना है तो पहली रकम थी ना ए माइनस डी, उसमें से माइनस वन कर दिया, दूसरी रकम ए थी उसमें से चार को माइनस करा दिया, और तीसरी रकम जो है उसमें से थ्री को माइनस करा देना। अब ये हमारी जीपी बन गई है। ये पीछे म्यूज़िक आपको सुनाई देता रहेगा, पीछे दरख्त है और उस पर जो है ये लालड़ियाँ चिड़ियाँ बैठती हैं और वो म्यूज़िक सुनाती रहती हैं साथ साथ। अब कितना बंदा मना करे इन्हें, लेकिन बहरहाल चले, साथ साथ म्यूज़िक है। अब आर देखें यहाँ से, क्योंकि ज़ाहिर है जीपी है तो जीपी में आर निकालते हैं, तो ये ओवर ये, ठीक है ना, ठीक है, ये जिम्मे बन गया। और अगर आर एक और चाहिए तो ये ओवर ये कर देते हैं, और दोनों को बराबर होना चाहिए, आर में यही होता है, दोनों इक्वल होते हैं, ठीक है। उसने कहा है कि जीपी बनेगा, ये नहीं कि हमने प्रूव करना है, जीपी कहता है बनता है ऑटोमेटिकली, तो फिर ज़ाहिर है दोनों को इक्वल होना चाहिए, इक्वल रख लेते हैं। अब यहाँ ए की वैल्यू लगाएं, ए की वैल्यू सेवन है, तो ए की जगह जहाँ जहाँ ए है वहाँ वहाँ सेवन लिख लें, सेवन माइनस फोर, इधर भी सेवन, इन दोनों की जगह पे भी सेवन सेवन, ठीक है ना। आप देखें सात में से चार इसने तीन हो जाना है, इसने भी तीन हो जाना है, थ्री थ्री ज़ार होता है ना क्रॉस मल्टीप्लाई ऐसे वाला, तो इधर भी तीन है इधर भी तीन है, तीन और तीन ज़रब हो के नाइन, इधर से सात में से तीन निकालें चार, फोर प्लस डी वो लिख लिया, और सात में से एक निकालें छः, सिक्स माइनस डी। अब ज़ाहिर अगले स्टेप में क्या होना चाहिए, इनको मल्टीप्लाई करवा लेंगे, ठीक है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी सीधी होके। सो ये देखें हम मल्टीप्लाई करने लगे हैं, सिक्स फोर ज़ा twenty four, six D फोर डी और डी और डी डी स्क्वेयर, और ये नाइन को भी इधर ले आए, माइनस डी स्क्वेयर है, छः में से चार निकालें दो, चौबीस में से नाइन पंद्रह, और चूंकि डी स्क्वेयर स्क्वेयर वाली को नेगेटिव नहीं होना चाहिए तो सबके साइन चेंज कर दें, साइन चेंज कर दिए। अब पंद्रह है, फैक्टर बनाने लगे हैं, तो बीच वाली को पाँच तीन बार पंद्रह है ना, पाँच को पाँच में से तीन निकालें तो दो आ जाएगा और मल्टीप्लाई करें तो पंद्रह, सही है, ठीक है। अब आप कॉमन लें, कॉमन शामन जैसे करते हैं, दोनों को लदा लदा ज़ीरो के इक्वल, तो डी की वैल्यूज़ दो आ जाएंगी क्योंकि इसने उधर जाके प्लस होना है ना, इसने माइनस होना है, तो दो वैल्यूज़ आ गई। अब फिर वही बात कि दो वैल्यूज़ हैं तो दो सवाल बनते हैं कि ए हमारा तो सेवन ही है, लेकिन एक दफ़ा डी पाँच लेके देखें तो वो दो तीन दोनों नंबर हैं, एक दफ़ा ए प्लस डी दोनों को प्लस किया बारह आ गया, ए सात है, माइनस कराएंगे तो दो आ जाएगा, तो वैल्यूज़ क्या आई दो सात और बारह, ये थोड़ा नज़र नहीं आएगा, ठीक है, दो सात और बारह ये नंबर्स बनते हैं। लेकिन जब आप माइनस थ्री यूज़ करते हैं डी को, ठीक है, तो फिर ज़ाहिर नंबर चेंज हो जाएंगे, ए माइनस डी करेंगे दो माइनस इज प्लस हो के टेन हो जाएगा, ए फिर वही है, और ए प्लस डी करेंगे तो फोर, तो अब नंबर बन रहे हैं टेन सेवन और फोर। तो इस तरह से ये दो आंसर्स आएंगे, टेन सेवन फोर और ये बारह सात और दो, ये वाले नंबर्स आएंगे। ले जी आखिरी क्वेश्चन है और ये बिल्कुल थर्टीन की तरह ही है, हल्का सा चेंज करना है, वहाँ पे माइनस कराया था ना, इधर हमें प्लस करवाना है। If three consecutive numbers are in AP are increased by, increase plus करवाना है, by 1, 4 and 15 respectively, the resulting numbers are in GP. Find the original number if their sum is exactly वही है, sum छः दिया हुआ है, म्यूजिक बढ़ता जा रहा है साथ साथ। A minus D, A and A plus D, वही नंबर्स आ गए, तीनों का सम किया छः के इक्वल, डी फिर कट जाना है, three A is equal to six और ए जो है वो टू बन जाएगा। अब वही इसको हमने जीपी बनाना है तो वो नंबर्स जो हैं वो ऐड होंगे। सो ये देखें ये आ गया आपके सामने, ठीक है, ये देखें प्लस वन किया है, फिर प्लस फोर किया है, फिर प्लस फिफ्टीन किया है, तो ये ए की वैल्यू भी साथ लिख लेंगे क्योंकि वो तो हमने फाइंड कर लिया वह टू है, तो दो और एक तीन हो जाएगा, ये दो इधर लगा लें उसने छः हो जाना है, दो इधर लगाएं तो ये सत्रह हो जाएगा। अब ये हमारे पास नंबर्स आ गए हैं, लेकिन अब ये नंबर जो हैं वो जीपी में हैं, ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन में, इनका आर निकालेंगे तो सिक्स ओवर ये और ये ओवर ये, ये हमारे पास बन गया। अब इसे हल करने की तरफ जाते हैं, वही क्रॉस मल्टीप्लाई, सिक्स सिक्स are thirty six, इन दोनों ने ज़रब होनी है, मल्टीप्लाई होके आपके सामने है। उसी तरह ही सारा एक तरफ करें, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाएं, ठीक है, फिर चौदह आया तो उसके फैक्टर पंद्रह और एक, ठीक है, फिर उसी तरह कॉमन, फिर डी की वैल्यू, ठीक है, मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा, ये सारा कुछ वही है। और फिर चूंकि हमारे पास डी की दो वैल्यूज़ आई हैं तो एक दफ़ा डी प्लस वन लेके उसके अंदर वैल्यूज़ लगाएं तो वन टू थ्री आंसर आएगा, और एक दफ़ा डी माइनस पंद्रह लगा के देखें तो फिर ए के साथ वो वैल्यूज़ जो हैं सत्रह दो और माइनस तेरह आएगा। तो ये दो आंसर्स बनेंगे यहाँ पे भी, ठीक है जी। लो जी एक्सरसाइज डन हो गई है। ओके फिर बच्चों, अल्लाह हाफिज़।